नमस्कार दोस्तों, आज की इस नए वीडियो में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में भी हम नवंबर के ही Current Affairs को डिस्कस कर रहे हैं। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर ये वीडियो पसंद आए तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। और अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। सो फ्रेंड्स, आज की इसके वीडियो का पहला question, who won the UK Booker Prize 2020? And friends, इसका राइट आंसर है ऑप्शन डी, डॉगलस स्टुअर्ट। दोस्तों, ये यूके के रहने वाले हैं और इनको यूके बुकर प्राइज 2020 से सम्मानित किया गया है। Next question, who has been sworn in as the first women deputy chief minister of Bihar? इनमें से कौन है जिन्होंने बिहार के फर्स्ट डिप्टी चीफ मिनिस्टर के तौर पे शपथ लिया है? तो दोस्तों, सही उत्तर है ऑप्शन ए, रेणु देवी, यानी कि रेणु देवी बिहार की पहली डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनी है। दोस्तों, इस बार एनडीए की तरफ से बिहार में दो डिप्टी चीफ मिनिस्टर बनाए गए हैं। दूसरे डिप्टी चीफ मिनिस्टर हैं तारकिशोर प्रसाद। और दोस्तों, रेणु देवी बेतिया कॉन्स्टिट्यूएंसी से चुनकर आई हैं और अब वो वहाँ की उस कॉन्स्टिट्यूएंसी की एमएलए हैं। Next question, who was sworn in as the pro tem speaker of the newly elected seventeenth Bihar Legislative Assembly? इस बार बिहार के जो नया लेगिस-, जो सेवनटीन्थ लेजिस्लेटिव असेंबली है उसमें प्रोटेम स्पीकर के पद के लिए किन्हें चुना गया है? तो दोस्तों, इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए, जीतन राम मांझी। दोस्तों, ये हम पार्टी के अध्यक्ष हैं और बीजेपी, जदयू, वीआईपी के साथ ये एनडीए में, एनडीए के तरफ से लड़े थे। एनडीए के ये सहयोगी दल हैं इस चुनाव के लिए। और दोस्तों, इनको प्रोटेम स्पीकर के पद के लिए चुना गया है। अब दोस्तों, प्रोटेम स्पीकर एक नॉर्मल स्पीकर से कैसे अलग होते हैं वो जानते हैं। तो दोस्तों, प्रोटेम स्पीकर जनरली जो सीनियर मोस्ट मेंबर होते हैं हाउस के, उनको चुना जाता है। और दोस्तों, इनका जो टेन्योर होता है वो बहुत ही शॉर्ट लिव्ड होता है, बहुत कम समय के लिए होता है। और जनरली प्रोटेम स्पीकर जब न-, नई असेंबली चुनकर आती है, जो नए मेंबर चुन के आते हैं at the starting of the assembly, उन, उस वक्त इनको बनाया जाता है। और दोस्तों, इनका जो मेन काम होता है वो होता है कन-, वोट कंडक्ट करवाना स्पीकर और डिप्टी स्पीकर के लिए, यानी कि स्पीकर और डिप्टी स्पीकर का चुनाव करवाना। और जो नए मेंबर, अ, हाउस में आए हैं, चाहे वो पार्लियामेंट हो चाहे वो लेजिस्लेटिव असेंबली हो, तो उनको ओथ दिलवाने का काम प्रोटेम स्पीकर ही करते हैं।
Friends, next question, India has drawn a 5 year action plan for the conservation of which species? और दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन बी वल्चर। वल्चर के लिए 5 ईयर प्लान बनाया गया है ताकि इसको कंजर्व किया जाए। और ये क्यों, ये स्टेप क्यों लिया गया है? तो दोस्तों this step has been taken in the light of substantial decline in the population of vulture in India. यानी कि भारत में धीरे धीरे वल्चर का जो पॉपुलेशन है वो घट रहा है और इस वजह से इस स्टेप को लिया गया है। और दोस्तों वल्चर का एक खासियत क्या होता है कि ये नेचुरल स्कैवेंजर्स हैं, यानी कि स्कैवेंजर्स क्या होते हैं, जो हमारे वातावरण को, सराउंडिंग को क्लीन रखते हैं और ये नेचुरल है, ये हम उनको ये काम नहीं देते हैं, ये काम उनको नेचर की तरफ से दिया गया है। सो दोस्तों क्योंकि इनका पॉपुलेशन कम है इसलिए ये स्टेप लिया गया है। Next question, Asia's first solar power textile mill will be set up in which Indian state? Solar power textile mill जो कि एशिया का फर्स्ट होगा वो किस इंडियन स्टेट में एस्टेब्लिश किया गया है, सेटअप किया गया है? सो दोस्तों इसका सही आंसर है ऑप्शन सी महाराष्ट्र। महाराष्ट्र के परभानी डिस्ट्रिक्ट में इस टेक्सटाइल मिल को सेटअप किया गया है। Next question, which vaccine manufacturer has sought emergency use authorization of its COVID-19 vaccine? Friends इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी फाइजर। ये यूएस बेस्ड वैक्सीन कंपनी है। Which two nation signed a landmark defense deal on November 17 to counter China's growing influence in the South China Sea? और दोस्तों इसका राइट आंसर है option B Japan and Australia. अब दोस्तों जापान एंड ऑस्ट्रेलिया इन्होंने क्यों किया है इस डिफेंस डील को साइन? क्योंकि साउथ चाइना सी में चाइना का जो एक्टिविटी है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है, वहाँ पे जो उसका प्रभाव है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। सो उस प्रभाव को काउंटर करने के लिए जापान और ऑस्ट्रेलिया के बीच में एक ऐतिहासिक डिफेंस डील किया गया है। और दोस्तों सिर्फ जापान और ऑस्ट्रेलिया ही नहीं, जो क्वाड नेशन है यानी कि Japan, Australia, India and US, ये भी जो साउथ चाइना सी में है वहाँ पर यूएस भी अपना जो प्रभाव है वो बढ़ाने की कोशिश कर रहा है ताकि वो चाइना के इस प्रभाव को काउंटर कर सके। और क्वाड नेशन भी मिलकर कोऑर्डिनेट कर रहे हैं चाइना के प्रभाव को कम करने के लिए। Next question, which country has been given the hosting right for FIFA under 17 women's world cup 2020? यानी कि किस कंट्री को होस्टिंग राइट दिया गया है FIFA under 17 women's world cup 2020 के लिए? और दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए इंडिया, यानी कि हमारा कंट्री। दोस्तों गलती से यहाँ पे ऑप्शन बी पे हो गया है, ठीक, लेकिन इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए और दोस्तों क्योंकि इंडिया में 2021 में ये वर्ल्ड कप होना था और ये कैंसिल हो गया ड्यू टू कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक, इस महामारी की वजह से इसको पोस्टपोन किया गया 2022 में, सो इंडिया ही इसको होस्ट करेगा। England cricket team will tour which nation for the first time in 16 year in 2021? England की जो क्रिकेट टीम है वो किस देश में और 16 सालों बाद जाएगी, टूर करेगी? तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन बी पाकिस्तान। दोस्तों यहाँ पे बात हो रहा है इंग्लैंड के क्रिकेट टीम के, जो कि 16 साल बाद पाकिस्तान में खेलने जाएंगे। और दोस्तों पाकिस्तान में सिक्योरिटी रीजन की वजह से, कंसर्न की वजह से कोई भी टीम वहाँ पे खेलने नहीं जाती थी। करीब, अ, बीच में ऐसे 5-6 साल का गैप आया था जब वहाँ पे कोई देश खेलने नहीं जाना चाहता था, कोई प्लेयर वहाँ पे खेलना नहीं जाना चाहता था। और इंग्लैंड की जो टीम है वो लास्ट बार 2005 में खेलने गई थी, जब वहाँ पे उन्होंने 5 ओडीआई और 3 टेस्ट मैच खेले थे। अब दोस्तों 2021 में 16 साल बाद वो पाकिस्तान में, अ, सीरीज खेलने जा रहे हैं। अब वहाँ पे उनको 2 टी ट्वेंटी खेलना है ahead of the ICC T twenty world cup, जो कि अगले साल ही होना है इंडिया में। Next question, what is the minimum age limit to play international cricket as per the new ICC policy? ICC के नए पॉलिसी में मिनिमम एज जो है वो 15 साल रखा गया है किसी भी प्लेयर के लिए इंटरनेशनल क्रिकेट खेलने के लिए। तो सही उत्तर है इसका ऑप्शन ए 15 ईयर्स। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आशा करता हूँ कि आपको ये वीडियो बहुत पसंद आया होगा, नॉलेजेबल लगा होगा, इंटरेस्टिंग लगा होगा। तो दोस्तों वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और दोस्तों एक बार फिर से आपसे रिक्वेस्ट करता हूँ कि अगर आप चैनल को अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।